नमस्कार मेरे पहरे साथियों कैसे हो उमीद कर सकता हूँ बहुत अच्छे होंगे दोस्तो कल मैंने जो स्टार्ट की थी जो सिरीज का दूसरा वीडियो में आपके लिए लेके आया हूँ दोस्तो आपको पता है मैंने जो series start की थी इसमें मैंने आपको 500 question करवाने की मैंने आपको कहा था तो 500 question मैं आपको पूरे करवाँगा कोई उसमें doubt नहीं है लेकिन अगर आपका 7 अच्छा रहा तो दोस्तों ये 500 के बज़या अजहर भी हो सकते हैं मैंने आपको कल भी बताये था आपके पटवारी एक्जाम के लिए बहुत बड़ा रोल साबित करेंगे दोस्तों आप एक बार पेपर देखे आना फिर देखना इससे रिलेटेड कितने क्यूशन आपके अग्जाम में आते हैं दोस्तों ये जो क्यूशन मैंने आपके लिए हैं ये क्यूशन वो क्यूशन है जो आपके प्रिविएस एयर अग्जाम में राजस्थान के अंदर पूछे गए हैं दोस्तों सामानी विज्ञान के लिए बहुत बड़ी रामबान क्यूशन सिरीज आपके लेके आया हूँ, इसका PD भी आपको मिलेगा, लेकिन वो अंत में मिलेगा, पहले आप अच्छे सिन कुशनों को देख लो, अच्छे सिन को त्यार कर लो, ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज कि इस दूसरी वीडियो के बारे बात करते हैं, कले मै धार, भूत, तत्वे और देनिक विज्ञान के बारे में बात कर रहे हैं, उसके बाद हमारा दूसरा टॉपिक आएगा, मानो सिरी से समधित, इसमें मैं लगबग 200 कुशन इसमें करवाने की कोशिश करूँगा, 200 कुशन इसमें, और जो बसता उसके 300 कुशन, टोटल 500 अपके सामने हैं मेरे पैरे साथ स्यों, ये रहा देख लीजिए, ये रहा 31 कुशन, ठीक है, क्युशन है, green house gas कौन सी है, निमन मैं से green house gas कौन सी है, चलिए, निमन मैं से green house gas कौन सी है, तो आपको ध्यान रखना है, green house gas वो है आपकी CO2, CO2 carbon dioxide आपकी green house gas है तो इस green house gas CO2 के साथ साथ में कुछ अन्य gas भी होती है अन्य gasingen भी होती है जैसे argon gas हो गई argon gas के साथ आपका जलवास्क हो गया जलवास्क भी क्या है प्यारे साथ हम एक परकार का greenhouse gas है उसको भी greenhouse gas की स्रैने में सामेल किया जाता है, लेकिन सबसे पर्मुक जो होता है पर्मुक जो कोन होता है? CO2 होता है, सबसे पर्मुक greenhouse gas कौन से होती है? CO2 होती है, जो yu minimum है, लेकिन एक है, प्यारे साथ्यों, carbon mono oxide यानि CO यह सबसे ज़्यादा परदूसक गैस है यह सबसे ज़्यादा परदूसक गैस है मैंने आपको कल बताया था ठीक है अगला question 32 number question green house प्रभाव के लिए मुखेते, जमिदा, जिमिदार वायो मडली गैस कौन से है तो वही बात है अब ग्रिन हाउस गैस के लिए आपकी carbon dioxide यह question पूछे गए प्यारे प्यारे साथियों अलग-लग अलग अलग जाम में इसलिए दो-दो बार आगए यह question ठीक है अच्छा अगला question 33 number question निमनल रिकित में से कौन से gas सबसे अधिक विसाक्त है विसाक्त मतलब जहरीली गैस कौन से है अभी मैंने आपको बताया था monoxide carbon monoxide CO CO जो है न वो आपकी क्या है प्यारे साथियों सबसे अधिक विसाक्त gas है सबसे अधिक विसाक्त gas यानि सबसे अधिक जहरीली gas आपकी carbon monoxide है ठीक है न मतलब परत्वी के तापमान में वर्दी होना वो green house क्यालाता है तो परत्वी के तापमान में वर्दी करने के लिए मतलब कौन जिम्मेदार है carbon dioxide और सबसे जहरीली gas आपकी carbon monoxide 34 number question की बात करता है 34 number question है ओजोन प्रत का अवक्षय मुखित किस कारण से होता है ओजोन प्रत की मोटाई में कमी किस के कारण हो रही है तो ध्यान रखना chloro fluorocarbon मैंने आपको कल बताया था chloro fluorocarbon chloro fluorocarbon यानि CFC CFC क्या करता है पहरे साथ यो ओजोन प्रत की मोटाई में कमी करता है और पहरे साथ यो ध्यान रखना, ओजोन का जो सुत्र होता है वो होता है आपका O3, इसको विगटिद कॉन कर रहा है, CFC इसको विगटिद कर रहा है, और इस CFC का उप्योग होता है आपका फ्रीज के अंदर, इसलिए इस ओजोन प्रत की मोटाई में कमें नहीं हो, इसलिए फ्रीजों में इस CFC के जगए HFC का उप्योग किया जाना चाहिए, यह इसका उपाये है, क्यों कि HFC इसको क्या नहीं करेगा, इस Ozone परत को विगटी तो नहीं करेगा, और HFC किस की तरह काम करेगा, फ्रीज के अंदर तो CFC की तरह काम करेगा, यह थोड़ा सा एक निदान है, ध्यान रखना, यह भी आपसे पूचा जा सकता है, अगले क्यूशन की बात करते हैं, 35 नंबर क्यूशन की, चलिए 35 नंबर क्यूशन आपके सामने, कि ओटो मोबाइल वहनों दुवारा निसकासित मुखे नुकसान दे है गैस, जिससे प्रदुसित होता है, वो निमनलिकित में से कौन सी है, ध्यान रखना पहरे साथ ही, कारबन मोनोकसाइड यानि जो दुवा होता है, आपका जो दुवा होता है, गाडियों का दुवा, गाडियों के दुवाइं से क्या निकलती है आपकी, गाडियों के दुवाइं से निकलती है कारबन मोनोकसाइड, जो सबसे जहरीली गैस होती है इसके साथ पहरी साथ यूजो आपका cigarette होता है cigarette तो cigarette से क्या निकलता है तो cigarette से एक तो धुआ निकलता है उस धुए के अंदर क्या होता है cigarette का जो धुआ होता है उसके अंदर क्या होता है तो उसके अंदर एक तो carbon monoxide gas होती है और इसके साथ साथ में एक निकोटिन नाम का पदार्थ होता है निकोटिन नाम का पदार्थ भी जहरीला होता है तो इस सिगरेट का दुआ भी एक परकार की जहरीली गैस मान सकते हो जहरीला दुआ मान सकते इसको तो यह बात भी आपको ध्यान रखनी है अगला क्यूशन आपके सामने कि निम्न लखेती में से पोध घर पर भाव भी एक परकार का ग्रिन हाउस एफेक्ट है पोध घर पर भाव भी आपका क्या है एक परकार का ग्रिन हाउस एफेक्ट है यह भी ध्यान रखना आपको कि कौन सा पोद घर परभाव पर ज़्यादा असर डालता है तो भी पोद घर परभाव एक परकार का क्या होता है ग्रिन हाउस परभाव होता है और ग्रिन हाउस परभाव के लिए सबसे ज़्याद उतरदा इकोन होता है option number आपका C क्या हो जाएगा character answer हो जाएगा 37 number question आपके सामने कि रात को पेड़ के नीचे सोने की सला नहीं दी जाती क्यों नहीं दी जाती इसका कारण क्या है क्योंकि प्यारे साथ यो ध्यान रखना जो पेड़ पोदे होते हैं पेड़ पोदे क्या करते हैं, दिन के अगर बात करें, तो दिन में तो ये क्या करते हैं, छोड़ते हैं, क्या छोड़ते हैं, ओक्सिजन, लेकिन पहरे साथियो रात के अगर बात करते हैं, तो रात में ये क्या छोड़ते हैं, CO2 छोड़ते हैं, रात को CO2 छोड़ते हैं, और पोधा होता है जो रात को क्या करता है ओक्सिजन देता है रात को औक्सिजन देता है और सभी पोधे क्या करते हैं रात को करबंडा युक्साइड देते हैं लेकिन ये रात को क्या करता है पीपल रात को औक्सिजन देने का काम करते है इसलिए इसकी मानिता ज्यादा है यह बा रखना मेरी पहरे साथ ही हो, जो आपकी चुहे मारने की जो दवा ही होती है, चुहे मारने की जो दवा होती है, उस चुहे मारने की दवा के अंदर क्या होता है आपका, उस दवा के अंदर आपका होता है, जिंक फासफाइड, जिंक फासफाइड को चुहा मारने की दवा भी क जाता है और चुहा मारने की दवय को क्या का जाता है क्रिंतनासी का जाता है जो क्रिंतनासी क्या होते हैं जो आपकी फसल को बरबाद करने ही कोशिस करते हैं यह से जो फसल को बरबाद करते हैं और फसल को बरबाद ज्यादा कौन करता है चुहा भी करता है तो क्रिंतनासी के आपका चूहा आता है तो चुहे मारने के जो दवा होती है उसमें जिंक फासपाईड होता है ठीक है तो बड़ा इप्वोर्टेंट कि उसने ध्जान रखना अगला कुशन अगला कुछने की परकर्ती में पारिस्थिती की तंत्र में निवनलख्यती में से किस तत्वे का परतिसत सबसे अधिक है परकर्ती का जो पारिस्थिती की तंत्र है इसके अंदर कौन सा तत्वे सबसे ज़्यादा मात्रा में है पारिस्थिती की तंतर का मतलब होता है पहरे साथ यो वाईयू मंडल पारिस्थिती की तंतर का मतलब है वाईयू मंडल तो वाईयू मंडल में सबसे अधिक कौन है आपकी नाइट्रोजन है कितने परसेंट 88% और दोस्तो हाईट्रोजन के अगर बात करते हैं तो ये बर्मान में सबसे ज़्यादा है ये बर्मान में सरवाधिक अगर आपको बात पूछे वायू मडल में सरवाधिक तो वायू मडल के अंदर तो सरवाधिक आपका नाइट्रोजन है लेकिन अगर बर्मान की बात पूछे तो बर्मान में सरवाधिक कोने आपका हाइट् क्योंकि बड़ी इपोर्टेंट बात मैंने आपको बताई है ठीक है अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप अभी लाइक करेंगे अभी शेयर करेंगे दोस्तों बहुत अच्छे क्यूशन आपके लिए लेकाया हूं देख लेना आपके अग्जाम में क्यूशन लग वाईयू गैसों से मिलकर बनती है अब गैसें तो बहुत सारी होती है लेकिन मुख्य गैस कौन से होती है तो आपको पता है नाइट्रोजन प्योंकि नाइट्रोजन सबसे अधिक मातरा में पाई जाती है मालो इतनी वाईयू में लिली इस वाईयू में ज्यादा क्या मिले है कारबंडा योकसाइड हमारी 0.03% मात्रा में मिलती है और पहरे साथ यो oxygen 21% मात्रा में मिलती है ठीक है और hydrogen बर्मान में सरवाधीक मात्रा में पाया जाने वाली गय से ये बात मैंने आपको बता दी लेकिन एक क्यूशन आप यह पूछता है कि वाईयू मंदल का, चली मैं बतातू हूँ, बड़ा इपोर्टेंट क्यूशन, वाईयू मंदल का, सल नहीं रहा है यह, यह लिए कोई बात ने, बताता हूँ हम आपको, क्यूशन आपको पूछ लेगा, वाईयू मंदल के स्थाई घटक, वाईयू मंदल के स्थाई घटक कौन-कौन से होते हैं, वाईयू मंदल के दो परकार के घटक होते हैं, एक होता है आपका स्थाई घटक, एक पहरे साथ आपका, एस्थाई घटक, अगर हम स्थाई घटक की बात करते हैं, स्थाई घटक की अगर बात करते हैं, वाईयो मदल के स्थाई गटक के तो उसमें आपका आता है एक तो नैट्रोजं एंट्व और एक आता है आपका Oxygen, जो दो गैसे होती है इनको तो वाईयो मदल के स्थाई गटक माने जाते हैं, और दोस्तो एक और होती आपकी Gas, कारबंडा यॉकसाइड और जलवास्प, कारबंडा योकसाइड और जलवास्प जोए ना प्यारे साथियो उनको S-thi गटक किस रणे में लिया गया है, S-thi गटक तो वाई-यो मडल के S-thi गटक आपके CO2 हो गया, जलवास्प हो गया, अन्ने गैसें जैसे आरगन गैस हो गई, मिठेन गैस हो गई, इन गैसों को किस रणे में लिया गया है, S-thi गटक किस रणे में लिया गया है, तो S-thi गटक आपको याद रखने है, नाइट्रोजन उक्सिजन इसके लावा सबी, इस सबी क्या है, S-thi है तो ये किसन भी आपसे पूछा जा सकता है आपके अकजाम के अंदर, ठीक है, चलिए, हाँ, मैं जल्दी जरूर करवा रहा हूँ, किसन, लेकिन पहरे साथ या आपको समझ मैंने सही है, ठीक है, जल्दी मैं इसलिए करवा रहा हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा किसन मैं आपको करवा दूँ, जितना हो सकते हैं, उतने ज़्यादा किसन मैं आपको करवा दूँ, प्रिक्षा तक, तो ज़्यादा किसन आपका भी बला हो जाए, और मेरे को भी थोड़ी साहनु बुती मिले, मेरे को भी ऐसा महसूस हो कि यहां मैंने कुछ किया है, मेरे दोस्तों के लिए, मेरे भाईयों के लिए, मेरे बहनों के लिए, तो मेरे को भी थोड़ा संतुष्टी फिल हो, इसलिए मैं जल्दी करने कोशिश करूँगा, ठीक हैं, अच्छा, 41 नंबर क्यूसर है, ग्रीन हाउस एफेक्ट का क्या अभी प्राए है, ग्रीन हाउस एफेक्ट का क्या अभी प्राए है, तो दोस्तों ध्यान रखना, ग्रीन हाउस एफेक्ट का मतलब क्या होता है, वैसे तो सिधा सा मतलब होता है, कि हमारी जो प्रत्वी होती है, हमारा जो वाईयू मंदल होता है, हमारा जो वायू मंदल होता है इसमें क्या हो जाना इसका, मतलब तापमान बढ़ जाना इसका तापमान क्या हो जाना बढ़ जाना, तापमान बढ़ने को हम क्या बोलते हैं Green House Effect बोलते हैं इनको पढ़के देखू, पहला दिरका है उसमा के संचरने के लिए कैसे समझो, चो CO2 होती है, CO2 वो क्या करती है, CO2 जो गैस होती है, वो क्या कर लेती है, तापमान जो आता है, उपर से तापमान आता है, होता क्या है देखो इस परकार से, यह मालो हमारी परत्वी होती है, यह हमारा सुरिय है, यहां पर इस परकार से, इस परकार से क्या होती ह CO2 की परत पाई जाती है CO2 की क्या पाई जाती है परत पाई जाती है यह क्या करती है CO2 CO2 इससे तापमान को इसकी गर्मी को इस गर्मी को क्या कर लेती है अवसोसित कर लेती है इसका संग्रे कर लेती है अवसोसित कर लेती है और यह गर्मी हमारी परत्वी परा जाती है जब यह यहां से टकरा कर वापस जाती है तो इसको वापस जाने नहीं देती है यह CO2 की परत इसलिए इस CO2 को मुख्य गटक माना जाता है ग्रिन हाउस इफेक्ट का इसी लिए ये जो पर्थवी होती है गरम हो जाती है यहां से तापमान गरम हो जाता है और इसकी समस्याई भी बोच जादा है तो प्यारे साथियो ध्यान रखना पारब बंडा योकसाइड जो गैस होती है वो क्या करती है सोर उर्जा का संग रह कर लेती है सोर उर्जा का मतल प्रत्विक अताप मन बढ़ जाता है और इसी कम क्या बोलते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट बोलते हैं उमीद कर सकता हूँ बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी चीक है चलिए अगले क्यूसन की बात करते हैं 42 नंबर क्यूसन की 42 नंबर क्यूसन है कि बॉन एस में क्य होता है बॉन एस नंबर क्या होता है क्या होता है अपको यह बताना है इत्रोजन आपकी green house गैस नहीं है यह आपकी chloro-floro carbon b chopped green house गैसे पीची इसे और carbon dioxide युक्साइड तो आपकी मुख्य ग्रिण हाउस गैसे यह तो आपकी मुख्य ग्रिण गैसे तो यह बात बाला एक दाई सर्वादिक किसकी घटक होतीति उसके अंदर क्या पाई जाता तो उसके अंदर आयोडिन सरवादिक पाये जाता है, क्यों? क्योंकि जो सागर होता है पहरे साथ ही, वो ज्यादतर क्या होते हैं? खारे पाने के होते हैं, किसके होते हैं? खारे पाने के अंदर आपको पता है, खारे पाने से आपका नमक बनता है, और नमक के अंदर आपका क क्या पाया जाता है आयोडीन पाया जाता है तो ध्यान रखना जो भी आपके सागर के अंदर या फिर महासागर के अंदर जो आपके पेड़ पोदिवनस्पति जो पाई जाती है या खरपतवार जो पाई जाती है वो सरवाधिक किस के महतुपुन शुरूत होते हैं तो आपक हरित ग्रह परभावों में योगदान करता है कॉन सा Green House प्रभाव में क्या करता है कोन सा संहोग करता है तो देखिए कौन डाय उक्साइड और मितियन बिल्कुल सियो 2 और सी एस 4 सी ओ पूर सिया तो मुख्य ग्रिनँगथ है और ये भी आपकी ग्रिनँगथ है लेकिन ammonia ओजो नहीं है carbon monoxide और sylpha definite नहीं है carbon tetrafluoride और nitrous oxide नहीं है तो आपका option number A कैही है correct है जिएन रखना सिधया सिधया अगला क्यूस्टन है सूचना अभ्यांत्री की एवं समंध विग्यानों को के छेत्र में राष्ट्री उतकृ Giving किया गया, ये क्यूस्टन बड़ा इपोर्टेंट है, पेंगलूरू के अंदर, पेंगलूरू के अंदर आपका राष्ट्री उतकृष्टन संस्थान स्थान समदीत है विज्ञान science and biotechnology समदीत है आपका राष्ट्रे उतकर्ष्टा सैंस्थान जो आपका बैंगलरू के अंदर स्थापित किया गया चलिए अगले क्यूशन की बात करते है 47 नंबर क्यूशन के 47 नंबर क्यूशन है कि गोबर गैस के अंदर क्या होता है प्रमुक रूप स गोबर गैस के अंदर या फिर इसको बायो गैस भी बोलते हैं इस गोबर गैस को हम क्या बोलते हैं बायो गैस के नाम से भी जानते हैं तो बायो गैस के अंदर सरवादिक मातरा में या फिर इसका मुख्य गटक कोन होता है गोबर गैस का तो भी गोबर गैस के अंदर सरवा अगला क्यूशन है कि विज्ञान और टेकनोलोजी उपकरम यानि इंट्रप्रणियोर्शिप पारकों में निमन लिखित में से किसका स्थान नहीं है जो आपका इंट्रप्रणियोर्जो पारक होते हैं उनके अंदर किसका स्थान नहीं है इंट्रप्रणियोर्शिप में किसक स्थान नहीं है, तो ध्यान रखना है पहरे साथ यो, वो प्रसिक्षन भी देते हैं, वो अंक सोधन भी या प्रिक्षन भी करते हैं, वो प्रलोगी की विकास से समधित भी है, लेकिन पहरे साथ यो, वो धन एकरत्रित करने से समधित नहीं है, धन एकरत्रित करने से समधित न लगता है प्रना पूरी दिन अच्छे से चलता है ये कोई बात नहीं ठीक है अगला क्यूशन चुहोski के विष का राशाणी के नाम क्या है चुहो के जहर का राशाणी के नाम क्या है तो मैंने अभी अभी आपको बताया था Zincaban जिंक फासफाइड बताया था नहीं आपको ये पीछे क्यूशन जिंक फासफाइड आपका क्या होता है चुहों का विस होता है जिसका राचानिक नाम जिंक फासफाइड है अगला क्यूशन है कि बायो गैस बनाने के लिए परियुक्त दर्वे कौन सा है कौन सा पदार्थ है जिससे क्या बनती है बायो गैस बनती है तो दोस्तों उस पदार्थ का नाम में आपको पता है पस्वों के अप्सिष्ट पस्वों का जो अप्षिष्ट होता है, मलमूत्र जो होता है, पस्वों का जो मलमूत्र होता है, उस पस्वों के मलमूत्र से ही क्या बनती है, आपकी बायो गैस बनती है, और उस के अंदर सरवाधिक मातरा में आपकी कौन सी गैस होती है, CH4 gas होती है यानि इससे पस्वों के अप्षिश्पदार्थों से कौन सी gas बनती है बायो gas बनती है उस बायो gas के अंदर आपके क्या होती है पिछेतर परसेंट मात्रा में आपके यह methane gas है ठीक है तो यह बात पर आप ध्यान रखेंगे चलिए अगला question गया वन नमबर question पिछल यह रुख गया फिर से हां एक वन नमबर question वन आपके क्यों है कि निम्ट रखेतर में असरू गैस का गटक कौन सा है यानि आशू गैस के अंदर कौन क्या पाया जाता है आंसू gas के अंदर क्या पाय जाता है यह आपसे पुछा है तो ध्यान रखना मेरे पेरे साथ यह आंसू gas के अंदर chlorine gas पाय जाती है chloropicrin chloropicrin भी आप इसको कह सकते है option number D क्या हो जाएगा, आपका crack tensor हो जाएगा आंसू gas के जो गोले छोड़े जाती है जो आपकी पुलिस वगेर होती है वो क्या करते आसु गैस की गोले सोड़ती है न तो वे एक परकार की क्लोरिन गैस होती है उसको हम बोल दें क्लोरोपिक्रिन ओप्स नमबर D आपका राइट है बायो गैस का मुखे गटक क्या है तो बता दिया मैंने आपको मिथेन है प्यारे साथियो ध्यान रखना उसके बाद त्रेपन नमबर क्यों सन कि भीड को तित्र बित्र करने में पुलिस द्वारा इस्तिमाल किये जाने वाली आसु गैस क्या होती है आसु गैस एक परकार की क् susception time drinking आपका क्या हो जाएगा राइट एंजिर हो जाएगा चाहएगा चीक है है जलिया स सकना नमबर क्यों ऐस्स द्वारा फेलने वाला रोग कोन सा है आस बयस्स कोन सा रोग फैल आता है तो इस प्यों स्न आइस भ Keith जो है एस भेस्स से की जो खान होती हैं और इस खान में काम करने वाले जो वेक्ति होते हैं उन वेक्तियों के वात स्फिति, वात स्फिति का मतलब होता है फेफरों का कैंसर, फेफरों का कैंसर, फेफरों का कैंसर जो होता है उसको बोलते हैं वात स्फिति, तो ये फेफरों का कैंसर किस के करन होता है, एस बेस्टस के कारगानों में या फिर खानों में काम करने वाले वेक्टियों के ठीक है, option number आपका एक रेक टेंसर है चलिए अगला question अगला question है कि वह ओस्धी कौन सी है जो दूस चिंता को कम करती है दूस चिंता को कम करती है और सांती परदान करती है दूस चिंता का मतलब हमारे tension जो हो जाती है उस tension को दूर करने का काम करती है तो tension को दूर करने के रूप में कौन सी ओस्धी काम में ली जाती है tension दूर करने में कौन सी ओस्धी काम में ली जाती है तो ध्यान रखना प्रसंतक यानि जो हमारे सरीर में संति उत्पन करें उसको बोलते हैं प्रसंतक, संति परदान करने में प्रसंतक का उप्यों किया जाता है अब प्रसंतक में कौन-कौन से उस्दी काम आती है तो important है इसकी एक venil एक venil नाम का एक रासानिक पदार्थ है पहरे साथ यो ये बड़ा important है प्रसंतक की रूप में काम आता है इसी परकार से एक होता है आपका luminal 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 नाम का जो रासानिक पदार्थ है वो भी आपका क्या होता है इसी परसंतक असनी की रूप में काम आता है वैसर बहुत सारे है बहुत सारे है वही बात है बुकार की टेबलेट बहुत सारी आती है लेकिन उसके अंदर पदार तो वही होता है तो यह बात हैं की इनgtर है यह जो इक्वे निल और लूमिन निल जो है न वो बड़े इपोर्टेंट है इसके लिए परसांतक के रूप में चलिए अगला क्यूशन है 57 नमबर क्यूशन कि ब्रेल लिपी की खोज से कौन जूड़ा है ब्रेल लिपी की खोज किसने की यह जो चलिए एदसकी रूप में आपका एलिटसक टेस्ट काम आता है ध्यां रखने जिस परकार से इल्टरसाउंड होता है है ना और सिटिश के नोत उसी प्रकार से एलिसा एक टैस्ट है पहले साथ इउ जो किस चेंदर कामाता है कि रोग्यों के लिए कामाता है तो बड़ा इनध्सब्स में से समझने एलिसा test चली अगला क्यूशन हाँ अगला question आपके सामने आपको दिखाई दे रहा होगा लेकिन यह चल नहीं रहा है बस एक सेकिंड का time दे दीजी मेरेको हो जाएगा यह हाँ देखिए 59 number question 59 number question है कि Parkinson रोग के इलाज को विक्सित करने में महत्वपुन योगदान देने के लिए नहीं रहिए थे में से किसे nobel पुर्षकार परदान किया गया यहाँ नी Parkinson रोग जो है उसके इलाज को विक्सित करने में महत्वपुन योगदान दिया था जिसको nobel पुर्षकार परदान किया गया उनका नाम था Harvid Carlson अरबिद कार्दसन पार्किंसन रोग से समझ दिते हैं अच्छा पार्किंसन रोग होता क्या है दोस्तो पार्किंसन रोग एक परकार का हमारा मस्तिस्क से जुड़ा रोग होता है एक परकार का मस्तिस्क से जुड़ा रोग होता है दोस्तो मस्तिस्क में का एक हिसा होता है मस्तिस्क का एक भाग होता है और उस भाग का नाम आपको ध्यान रखना है सबस्टेंशिया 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 निग्रा सबस्टेंशिया निग्रा नाम का एक भाग होता है पहरे साथ यह हमारे मस्तिस्क का सबस्टेंसिया निगरा नाम का भाग होता है और उस भाग में क्या आजाती है कुछ से विसरन हो जाता है उस भाग में कुछ से खराबी आजाती है और उस भाग में खराबी होने के कारण तंत्री का तंत्र काम करना बंद कर देता है कौन सा त मुतलब प्रभावित होते हैं उसके बाद 60 वर्स के बाद मैं आपने देखा होगा वेक्तियों से चला नहीं जाता वो बेठे रहते हैं उसका कारण यही रोग है पार्किनसन रोग चीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्यूसन की बात करते हैं क्यूसन नंबर साथ साथ नंबर क्यूसन है कि भारत का बहु उद्देशिय दूर संचार उपगर है इनसेट 2E कहां से छोड़ा गया था इनसेट 2E कहां से छोड़ा गया था पहरे साथियो तो आपको पता है 1999 1999 में इनसेट 2E चोड़ा गया था आपका कहां से कोरू से कहां से चोड़ा गया था कोरू से और कोरू आपका पढ़ता है पस्षी मंगाल में कोरू पस्षी मंगाल का एक नहर नगर है प्यारे साथ यू ध्यान रखना पस्षी मंगाल कोरू यहां से इनसे टू इस रेनिक आपका था, प्रक्षेप अस्तर का विकास किस ने किया था, साथियो ध्यान रत्मा, बर्न हर वोन ब्राउन, बर्न हर वोन ब्राउन आपका correct answer हो जाएगा, इसने प्रक्षेप अस्तर का विकास किया, प्रक्षेप अस्तर क्या होता है, किसी भी रोकेट को छोड़ने के लिए जो अस् साथियों ठीक है अगला कि उसने आपका कि प्रोधोगी की मिशन में निमन लिकित में से क्या सामिल क्या सामिल है प्रोधोगी की जो मिशन आपका उसमें क्या सामिल है उसमें तिलन सामिल नहीं है दाले सामिल नहीं है मकही सामिल नहीं है लेकिन सबजियां आपका प्रोध होगी कि यानि टेकनलोजी के मिसन में सामिल किया जाता है सबजियों को सबजियों को टेकनलोजी के रूप में क्या किया जाता है सामिल किया जाता है क्योंकि सब्जियों के उपर बहुत सारे प्रयोग बगेरे भी होते हैं इसलिए इनको टेकनलोजी के अंदर सामिल करते है सब्जियों को अगला क्यूसन है सेक्स हार्मोन का पता किसने लगाया था अब sex hormone कौन-कौन से होते हैं बात हम करते हैं पूरूस की तो पूरूस में तो testosterone नाम का testosterone नाम का क्या पायजाता है प्यरसाथियो sex hormone पायजाता है अगर महिला की बात करते हैं तो महिला में दो sex hormone पायजाते हैं एक का नाम होता है estrogen और एक का नाम होता है मेरे प्यारी साथ यू प्रोजेस्ट्रों इन ने एक सहर्मոन का पता किस ने लगा था इसा पता लगा था एड़ब कोलविन ने किस ने लगा था एड़ब कोलविन ने option number आपका C क्या है correct answer है C का testosterone, estrogen, progesterone इनका पता लगाया था Edward Colvin दोस्तो आज मैंने आपको total 33 question करवाए है उमीद करतों आपको पसंदाए होंगे दोस्तो अगर आप अच्छे से तैरी करना चाहते हैं तो ये मेरी 500 question की जो series है इसमें अच्छे से जुट जाएए आपका काम या आपका कल्यान जुरूर हो जाएगा तो कि मैं साथ में जो आपको important fact बता रहा हूँ ये भी आपके लिए बड़ए important है अच्छे से आपको पढ़ना है पहरे साथ यो इसका PDF भी आपको मिलेगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन थोड़ा सा time दो मेरे को पहले PDF पूरा complete हो जानने दो ठीक है जैसी complete होगा उसके बाद मैं आपको ये PDF दे दूँगा तो दोस्तो आज की इस वीडियो में तना ही अगले वीडियो में फिर मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद जैबार थैंक्यू बाई बाई